हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारे इस खास वीडियो में। दोस्तों, IBPS ने आरआरबी एग्जाम्स का नोटिफिकेशन आउट कर दिया है पीओ के लिए और क्लर्क के लिए, जहां आपको मालूम चलता है कि एग्जाम डेट क्या है आपकी, एप्लीकेशन फीस कितनी है आपकी, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ, आपकी एज, आपकी भाषा, कंप्यूटर के बारे में, और एक और पॉइंट दोस्तों, आपका CIBIL SCORE. दोस्तों ये नया ट्रेंड है जो हमने लास्ट ईयर देखा था, जब पहली बार सारे बैंकों ने एक साथ आपके CIBIL SCORE की बात की थी। इसका दोस्तों मतलब क्या होता है? इसका एक बड़ा मतलब होता है, यानी दोस्तों जितने बैंक्स हैं, चाहे वो आरआरबी हो, नेशनलाइज्ड बैंक हो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, ये नहीं चाहते कि जो हमारा एम्प्लॉय हो उसके ऊपर पहले से कोई लोन बकाया है। और ये चेक कहां से होता है? आपके CIBIL SCORE से। दोस्तों पिछले साल हर बैंकों ने लगभग लगभग आपसे आपका CIBIL SCORE कम से कम 650 मांगा था। ध्यान दीजिएगा, 650। अगर इससे कम स्कोर है तो आपका सिलेक्शन हो भी जाएगा ना, तो आपको जॉब से ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी आपको, ठीक। तो गाइस इस बार क्या हुआ है, इस बार ग्रामीण बैंक जो आपका नोटिफिकेशन आया है उसमें क्या पॉइंट है, हम इसकी बात करेंगे, स्कोर क्या होता है, हम सारी बात आपसे करेंगे। सारे बच्चे ध्यान से वीडियो, आपको काफी नॉलेज मिलेगी यहाँ पे, ठीक है। देखिए दोस्तों, सो गाइस ये है आपके सामने क्या कल का नोटिफिकेशन। जिन बच्चों ने ध्यान नहीं दिया देख लो भाई लोग। दोस्तों यहां पे गाइस अब देखो तो आपका दोस्तों सोलहवें नंबर पर यहां पर दिया हुआ है क्या, अबाउट द क्रेडिट हिस्ट्री। आपको इस पर क्लिक करना है दोस्तों। जब बेटा यहां पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने गाइस ऐसे खुल के आ जाएगा। देखो यहां लिखा है क्रेडिट हिस्ट्री। अब इसमें क्या क्या पॉइंट लिखे हैं सुनो, ध्यान सुनो, हाँ क्या बोला गया देखो दोस्तों, क्या बोला गया, the candidate applying shall ensure that they maintain a healthy credit history, यानी आपका जो बेटा इतिहास है, हिस्ट्री, वो अच्छा होना चाहिए, ठीक। और क्या बोला गया देखो, दो क्या है, the minimum credit history will be as per the policy of the participating RRB amended from time to time. इसका बेटा मतलब ये है कि आपकी मिनिमम स्कोर क्या होना चाहिए, ये ग्रामीण बैंक डिसाइड करेंगे, और ये चेंज भी हो सकता है टाइम टू टाइम। तो बेटा इस बार इन्होंने साफ-साफ कोई नंबर नहीं दिया है, लेकिन लास्ट ईयर नंबर था 650। आप वही मान के चलो कि इस बार भी कम से कम आपका CIBIL SCORE 650 होना चाहिए, ठीक। और क्या बोला देखो, those candidate whose CIBIL status has not been updated before the date of joining have to either get the CIBIL status updated or produce the NOC from the lender to the effect that there is no outstanding with the respect to the account adversely reflected in the CIBIL. इसका बेटा मतलब देखिए क्या बोला गया, ज्वाइनिंग से पहले पहले आपके पास आपका CIBIL SCORE अपडेट होना चाहिए।
क्या CIBIL SCORE है वो अपडेट लेकर जाएंगे आप। और हाँ, अगर आपने अपना लोन वापस कर दिया है तो जहां से आपने लोन लिया था उससे आपके, आपको एनओसी लेना पड़ेगा, जो कि आपको देना पड़ेगा ज्वाइनिंग के टाइम पर। अब यहां दोस्तों बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो समझ ही नहीं पा रहे होंगे कि सर ये आप क्या बोल रहे हैं। दोस्तों आप सुनना बहुत ध्यान से, ये कि बेटा क्या बात है। दोस्तों CIBIL SCORE जिन बच्चों ने आज तक अपने नाम पर कभी लोन नहीं लिया है, या दोस्तों आपका फॉर एग्जाम्पल बैंक में अकाउंट है ही नहीं है, तो आपको CIBIL SCORE से डरने की बात है ही नहीं है। फिर सुन लो, अगर आपके नाम पर कोई लोन नहीं है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। अगर आपका अकाउंट ही नहीं है तब भी आपको डरने की जरूरत नहीं है। दोस्तों बेटा सिबिल होता क्या है, किसके लिए होता है? तो बेटा ऐसे बच्चे जिन्होंने अपने नाम पर लोन लिया हुआ है, अब चाहे वो एजुकेशन लोन दोस्तों या कोई और लोन हो, ठीक है, या दोस्तों आपके नाम पर दोस्तों क्रेडिट कार्ड है, आपने वो लिया हुआ है, तो बेटा आपका स्कोर बनता है दोस्तों, ठीक। तो जो बच्चा लोन लिया हुआ है और टाइमली अपना पैसा रिपे कर रहा है, या दोस्तों आपने क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है और आप टाइमली रिपे करते हैं अपना पैसा, तो बेटा आपका स्कोर अच्छा रहता है। और जिसने अपना पेमेंट टाइम से नहीं किया है उसका स्कोर खराब हो जाता है। इसीलिए बैंक चाहते हैं ना कि आप कैसे व्यक्ति हैं, अगर आपने लोन लिया हुआ है तो आपने टाइमली रीपे किया कि नहीं किया है, ये सब दोस्तों बैंक जाना है आपके स्कोर से, ठीक है। तो एक पॉइंट ये देखिएगा, ठीक। Disclaimer, allotted RRB reserve, allotted RRB reserve the right to disallow the candidate who does not meet the credit history score criteria of the RRB. इसका बेटा मतलब ये ग्रामीण बैंकों के पास अधिकार है, अगर जो उन्होंने दिया क्राइटेरिया है कितना स्कोर होना चाहिए, अगर आप मीट नहीं करते हो तो आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी, इनके पास राइट है दोस्तों। और बेटा क्या बोला बोला क्या, candidate with no bank account shall not be required to produce the CIBIL status. अगर आपके पास अकाउंट ही नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं। हालांकि इसमें एक पॉइंट और है, मैं बोल दे रहा हूं, अगर आपके नाम पर लोन नहीं है तब भी कोई डरने वाली बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। एक बात ये देख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों क्या बोला गया, देखो यहाँ पे बेटा क्या बोला गया है, तो what is CIBIL score and report दोस्तों, ये होता क्या बेटा, देखो तो बेटा your CIBIL score is 3 digit number दोस्तों। तो बेटा ये 3 डिजिट नंबर होता है that indicate your credit worthiness and the demonstrate your ability to repay a loan. इसका बेटा मतलब आपके अंदर लोन को रीपे करने की क्षमता कितनी है, ये इससे मालूम चलता है, ठीक। This is derive using the credit history found in your CIBIL report दोस्तों। हाँ, तो बेटा आपकी सिबिल रिपोर्ट में आपका स्कोर दिया होता है। आप बोलेंगे सर सिबिल रिपोर्ट क्या होता है, इसे कौन बनाता है? देखिए दोस्तों अब आगे बात करते हैं। देखिए दो, a CIBIL score is a 3 digit numeric summary of the history दोस्तों। The value ranges between 300 to 900। देखो बेटा इसका बेटा मतलब क्या है कि बेटा जो CIBIL SCORE है इसकी रेंज क्या होती है, कम से कम 300, मैक्सिमम 900।
इसी के बीच में आपका स्कोर बेटा होता है। ध्यान देना, अगर दोस्तों आपका स्कोर जितना पास 300 से होगा, मतलब साढ़े चार सौ, पांच सौ, छह सौ, उतना आपका खराब स्कोर है। और जितना आपका स्कोर 900 के पास होगा उतना आपका अच्छा है। 700, साढ़े सात सौ, <coughs> आठ सौ, साढ़े आठ सौ, उतना आपका अच्छा है दोस्तों, ठीक। For most bank the minimum credit score required for loan approval is 685 और हायर दोस्तों। यानी कि मोस्टली बैंक करते क्या है, आपको लोन तभी मिलेगा जब आपका स्कोर 685 या उसके ऊपर होगा दोस्तों, ठीक है। और देखिए और क्या बोला गया, देखो दोस्तों, तो बेटा ये इस तरह से बेटा आपका स्कोर होता है। अगर आपका बेटा स्कोर 580 से नीचे है तो पुअर है, अगर 580 से 190 तो फेयर है, ठीक। और 670 से 739 तो एक गुड है दोस्तों, फिर 740 से 7 तो वेरी गुड है, ठीक। और गाइस अगर 800 प्लस है तो एक्सेप्शनल है दोस्तों। तो ये इस तरह से बेटा आप पढ़ते हो, आपका जहां बेटा स्कोर पड़ेगा ये फेयर में आएगा, गुड में आएगा, वेरी गुड में आएगा, एक्सेप्शन आएगा। तो ये चीजें हैं। हालांकि ये सब बात की बातें होती हैं दोस्तों। जैसे मेरा बेटा, तो बेटा मेरा जो स्कोर है वो 800 करीब होता है हमेशा, मेरा यहाँ पड़ता है, ठीक है। अगर आप टाइमली अपना लोन रिपे करते हैं, ये आपके पास क्रेडिट कार्ड है, आप टाइमली रिपे करते हैं बेटा तो आपका स्कोर अच्छा ही रहता है हमेशा, ठीक। आगे देखिए, अब गाइस क्या है कि आपने जो बोला कि सर ये स्कोर कौन बनाता है दोस्तों, तो गाइस हमारे देश में बेटा एक ब्यूरो काम करती है जिसका नाम है सिबिल या ट्रांस यूनियन सिबिल, ठीक है दोस्तों। तो TransUnion CIBIL limited is a credit information company operating in India दोस्तों। तो बेटा इनका काम बेटा क्या होता है कि आपके अकाउंट को असेस करना, जो भी आपने ट्रांजैक्शंस किए हैं उसे असेस करना और फिर आपके नाम पे रिपोर्ट बनाना। और बेटा रिपोर्ट में आपका स्कोर रहता है, अगर आपने टाइमली पेमेंट किया है स्कोर अच्छा है, नहीं किया तो बुरा है दोस्तों। इसका बेटा मतलब जो आपका CIBIL SCORE है उसे बेटा कौन बनाता है, ट्रांस यूनियन सिबिल बनाती है दोस्तों, ठीक है। और इसमें क्या देखिए, तो देखो कैसे कंज्यूमर क्रेडिट रिपोर्टिंग कैसे रिपोर्ट बनती है, तो बेटा वही है कि TransUnion CIBIL aggregates consumer borrowing and payment information, यानी गाइस ये बेटा आपके इंफॉर्मेशन ले लेती है, आपने कैसे पेमेंट किया है, क्या पेमेंट किया है, ठीक है, क्या पर्पस था आपके लोन लेने का और आपने कितने टाइम पर रिपे किया है दोस्तों, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है सिबिल का फुल फॉर्म क्या बेटा, तो credit information bureau India limited, ये एग्जाम के लिए मैंने बता दिया, ठीक है। तो गाइस यहां पर आपको मेरी बातें सारी क्लियर हो गई होंगी, तो आपको टेंशन नहीं लेना है अगर आपके नाम पर कोई लोन नहीं है या आपका अकाउंट नहीं है। अगर आपने लोन लिया अपने नाम पर तो आपको फिर टेंशन लेना चाहिए, मतलब अगर आपने टाइमली पे किया है तो नहीं लेना है, अगर गड़बड़ की है तो फिर लेना पड़ेगा दोस्तों। तो अभी आप लोग जाकर अपने बैंक में पता करें आपका स्कोर क्या चल रहा है। देयर आर मैनी वेबसाइट्स दोस्तों, एप्लीकेशन जो ये दावा करते हैं कि आपका स्कोर फ्री बताएंगे, वो बेटा गलत होता है।
या तो आप पेड मेंबरशिप लो सिबिल में आकर, या दोस्तों बैंक चले जाओ, वहां आपको मालूम चल जाएगा कि आपका CIBIL SCORE क्या है दोस्तों। ठीक है, थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए। आई होप गाइस कि आपको इस वीडियो से काफी हेल्प मिलेगी। कोई और डाउट आपका है तो प्लीज हमें कमेंट कीजिए, हम उस पर वीडियो बना दें आपके लिए। हाँ, थैंक यू सो मच दोस्तों, थैंक यू।